पाकिस्तान से आई सीमा हैदर अपने प्रेमी सचिन के इसी घर में रहती थी जहां देखिए कि घर का दर्वाजा बीते कई दिनों से लगातार बंद है और किसी भी बाहरी लोगों को अंदर एक्सेस नहीं मिला है पाकिस्तान से आई सीमा हैदर अपने प्रेमी सचिन के इसी घर में रहती थी जहां देखिए कि घर का दर्वाजा बीते कई दिनों से लगातार बंद है और किसी भी बाहरी लोगों को अंदर एक्सेस नहीं मिला है फिलाल बताया जा रहा है कि सीमा इस घर पे न तो मौजूद है ना ही इस घर पे सचिन मीना मौजूद है जमावडा था उसके अलावा गाओं के लोग के साथ साथ आस पास के भी जो इलाके के जो लोग थे वो सीमा हैदर को देखने आ रहे थे मिलने आ रहे थे जहां शुरुआत में लोगों ने मूद दिखाई के तोर पर तमाम पैसे भी दिये मिठाईयां भी बाटी और उसके बाट से पूरे तरीके से इस घर को बंद कर दिया गया है यानि कि सिर्फ या तो पुलिस अलाव है या फिर मीना फैमिली अलाव है उसके अलावा कोई अलाव नहीं है लेकिन जानकारी के मुताबिक आपको बताना चाहूँगा कि बीते दो दिनों से सीमा मीना जो है वो यह यहां मौजूद नहीं है साथी साथ सची मीना भी यहां मौजूद नहीं है यहां पर सिर्फ जो है वो सीमा के जो फादर है जो फादर इनलाज इनको कहते हैं नितराम वो यहां सिर्फ घर पे रहते हैं उसके अलावा यहां पर कोई मौजूद नहीं है आई दिनों यहां प सब्सक्राइब आप सिमा के वकील है नो कमेंट्स नो कमेंट्स तो देखे ये काले कोट में निकले हैं सीमा के घर से और यह देखे कि जो है उन्होंने कुछ भी बताने से मना किया है लेकिन गर के अंदर जो है वो सचिन के फादृ मौँद है नोंने दरौैस प söyle अंदर जो मौँद वकील थे वो यहां से निकले लेकिन वकील से भी बात करने कोशिक खी उन्होंने कुछ भी नहीं बोला है लेकिन देखना यही होगा कि सीमा आखिर कहा है किसके घर पे रहरी है सचिन मीरा कहा है और तवाव एजेंसियां जो जाच के भी जाच में क्या कुछ चीज़े निकल कर सामने आती है